ठीक, ओके। अरे कहाँ जा रही हो तैयार हो गए?
मैं अपनी फ्रेंड के यहाँ पार्टी में जा रही हूँ। बहुत अर्जेंट बुलाया है उसने मुझे। पहले भी नहीं जा पाई थी मैं, पर मेरी सिस्टर का ख्याल रखना।
कब लौटोगी?
बारह एक तो बज जाएगा, बहुत रात हो जाएगी।
चलो ठीक है, अच्छे से जाना।
ठीक है, सिस्टर का ख्याल रखना, ओके?
तुम बिल्कुल चिंता मत करो।
और अपना भी।
ओके।
अरे जीजू आप और मेरे रूम में, वो भी इतनी रात में, कुछ काम था क्या?
अरे मुझे क्या काम होगा, क्या पढ़ रही हो?
और दीदी कहाँ पर है?
दीदी तुझे नहीं पता क्या, वो तो अपनी फ्रेंड के साथ एंजॉय कर रही है।
अच्छा, कब तक आएंगी?
हाँ। अरे छोड़ ना, कब तक आएंगी, क्या करेगी उसका? अक्षरा वो क्या है ना, आज मैं तुझसे कुछ पर्सनली बात करना चाहता हूँ।
क्या?
तू इतनी अपसेट कैसे हो रही है?
कुछ भी नहीं।
वो, वो तेरी सिस्टर बोल के गई है कि मेरी छोटी बहन का ख्याल रखना, तो अब ख्याल तो मुझे रखना पड़ेगा। अगर मैं ख्याल नहीं रखूँगा तो कौन रखेगा? और वैसे भी मैं तेरा इकलौता जीजू हूँ। अब तो तू अक्सर जवान सी होने लगी है और काफ़ी सुंदर भी। तो चलें बेड पे, साथ में सोते हैं।
क्या?
साथ में सोएंगे ना।
ये क्या कह रहे हो आप जीजू, दिमाग तो ठीक है आपका?
अरे मेरा दिमाग तो ठीक है। अरे तेरी दीदी बोल के गई है, उसे अपने पास रखना, ख्याल रखना उसका, उसको साथ में सुला लेना।
नहीं दीदी ऐसा नहीं बोल सकती।
कमाल की बात है, मतलब मैं झूठ बोल रहा हूँ? देख वो क्या है ना, एक बात मैं समझा देता हूँ। अरे मेरी बात तो सुन, डर क्यों रही है? तू अब बच्ची नहीं है, समझे? और अच्छा बुरा तो ये समझना चाहिए। और कभी तूने मेरी निगाहें देखी है, कितना प्यार करता हूँ तुझसे और कितना चाहता हूँ कि तू मेरे करीब आ। मगर तेरी बहन है ना, मुझे बहुत गुस्सा आता है उस पर। मैंने उससे कई बार बोला कि मैं बहुत प्यार करता हूँ इससे, मैं समझती नहीं। अरे क्या बहनें बहनें एक घर में नहीं रह सकती? माना के थोड़ी तेरी उम्र कम है, दो तीन साल के बाद पूरी जवान हो जाएगी। देख मेरी बात का गलत मतलब मत निकाल देना, तू अच्छी खासी समझदार है, टेन क्लास में पढ़ रही है। अब तेरा भी तो ख्याल होगा ना कि मैं किसी लड़के के साथ रहूं, उसके साथ एंजॉय करूं, मज़े लूं। सोचती तू कभी ऐसा?
नहीं जीजू, आप अपने कमरे में जाइए, मुझे ये सब बातें नहीं करनी आपसे।
मतलब तू इस तरीके से कैसे बात कर रही है, कैसे बिहेव कर रही है? मैं तेरा गैरू कौन हूँ? अरे मैं तो तेरा जीजू, तू मेरी साली। और वैसे भी साली में तो समझ रही है ना, आधा हिस्सा होता है। देख मेरी बात सुन, चलना कुछ बातचीत करते हैं और एक दूसरे को समझते हैं। और वैसे भी ना दो साल के बाद तो मैं तुझसे शादी करूँगा, तेरी बहन भी रहेगी और तू भी रहना। तुझे कोई इस बात से ऐतराज़ है?
बोल।
नहीं जीजू, पर दीदी,
अरे कुछ नहीं दीदी दीदी। अरे बहुत उसने तो बोल दिया, अगर उसकी मर्ज़ी है तो हम रह लेंगे, फिर तुझे क्या दिक्कत है?
मैं कैसे मान लूँ आपसे दीदी ने कहा है?
अच्छा तेरी मर्ज़ी है, अगर तेरी मर्ज़ी हो तो बोलूँ?
नहीं नहीं, मैं ये सब नहीं कर सकती।
अरे क्यों नहीं कर सकती? अरे तू जवान हो चुकी है, तू क्यों नहीं समझती? देख इतनी रात में तेरे लिए अब तक जगह पड़ा हूँ मैं, अगर मुझे तुझसे प्यार नहीं होता तो मैं कैसे जगता और क्यों जगता? देख अक्षरा, देख मैं थोड़ा एज में ज़्यादा हूँ, समझ सकता हूँ, मगर प्यार तो करता हूँ ना। एक लड़की को क्या चाहिए? प्यार करने वाला। और हाँ, आजकल के लड़कों को भरोसा मत कर, पता है क्या है, तेरे साथ उल्टा सीधा करके तुझे छोड़ देंगे। और कम से कम इतना तो तुझे विश्वास होगा कि मैं तुझे छोड़ूँगा नहीं। तो बता अब तेरी क्या राय है, चले बेड पे?
नहीं जीजू, मैं नहीं जा रही कहीं भी, और आप अपने कमरे में जाइए।
चलना।
नहीं।
आ तो सही मेरी बात, आ प्लीज। अरे चलना लेट, दोनों साथ में सोते डबल बेड पे चल।
क्या है ये सब?
दीदी दीदी जीजू ना मेरे साथ बदतमीजी कर रहे थे।
क्या तुम इसके साथ बदतमीजी कर रहे थे?
अरे तुम इतनी जल्दी कैसे आ गई?
ये सब छोड़ो, मैं तो अपनी बहन को तुम्हारे भरोसे छोड़ के गई थी और तुम ही मेरी बहन के साथ ये सब कर रहे हो। शर्म नहीं आई तुम्हें?
देखो मेरा मकसद ये नहीं है जैसे तुम सोच रही हो, मेरी बात समझो। देखो मुझे माफ़ कर दो, मैं तो बस इसे अपने पास बुलाने के बारे में बोल रहा था, मेरा कोई ऐसा इरादा नहीं था।
क्या तुम्हारी बात समझू? क्या क्या समझाना चाहते हो तुम मुझे? ये सब मैंने खुद अपनी आंखों से देखा और मुझे ना तुम्हारे साथ एक मिनट नहीं रहना। मैं जा रही हूँ अपनी बहन को लेकर, ऐसे गंदे इंसान के साथ मैं नहीं रह सकती।
अरे तो यार माफ़ कर दो मुझे, तुम मेरी बात समझने की कोशिश करो।
मुझे कुछ नहीं समझना। डिवोर्स के पेपर मेरे घर पहुंचा देना।
अरे सुन तो लो।
चल।
अरे सुनो।